हेलो अरिवान, विलकम टू फार्मरोक्स यूटूब चैनल, फार्मरोक्स की यूटूब एज्चूकेशनल चैनल में आपका स्वागत है आज की वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टेडी करेंगे स्यव्टरान टैबलेट के बारे में थो हम सिखेंगे उसके बेजिक use के बारे में कि कौन से अलग-अलग medical condition के अंदर स्यव्टरान टैबलेट यूज की जाती है साथ जानेंगे उसके dose के बारे में उसका डेली dose वगरह क्या होता है उसके side effects का डेवलप हो सकते है and warning and contraindications को सीखेंगे detail वे आज के lecture के अंदर तो सुरू करते हैं आज का lecture और सीखते हैं सैप्टरान टेबलेट के बारे में तो expert lecture बाया मरसर, assistant professor and founder of PharmaRox Thank you for being PharmaRox family updated area of Pharma knowledge के साथ access करिये study material, test series video lecture और साथो साथ disease and medicines related course PharmaRox के आप उपर सीखे अलग-अलग दवाईयों के basic use के बारे में उनके dose क्या होते है side effects के develop होती है warnings क्या रहते है, contraindications क्या रहते है वो भी सरल बासा में एक साल तक affordable price में तो अभी download कर ये application PharmaRox की जो Android application है Google Play Store पे Apple iPhone, FF App Store पे link आपको description box के अंदर मिल जाएगी तो आप सीखते है सेप्टरान टेबलेट के बारे में तो सेप्टरान जो है वो brand name है और ये एक ऐसे class का medication है कि जिसको हम कहते हैं Antibiotics और ये Sulfuramide class का Antibiotic drug है और इसका जो main काम है कि जो infectious harmful bacteria होते हैं कि ऐसे bacteria जिनके करण अलग अलग बीमारिया होती है आगे जाके जो infection जो है वो कम हो जाता है तो इसी के करण जो अलग अलग जो bacterial infections होते हैं उसके इलाज में सेप्टरान के जो tablet ही जो है वो use किया जाते हैं आगे उसके content के बारे में समझे तो सेप्टरान जो इसका brand name है बट उसका जो अंदर जो कोई content है कौन सी drug है तो वो है co-triamoxazole करके medication है और ये medication जो है वो दो drugs के combination से बनता है कि एक रहता है trimethoprim और दूसरा रहता है sulfamethoxazole तो यहाँ पे co-triamoxazole के अंदर क्या रहता है कि एक part रहता है trimethoprim का एक part मतलब कि यहाँ पे आप label देखोगे तो पता चलेगा कि एक part में यहाँ पे trimethoprim जो है वो 80 mg जितना है तो उससे 5 गुना 5 part रहते हैं sulfamethoprim के कि यहाँ पे आप देख सकोगे कि sulfamethoprim दिया गया है 400 mg तो इस तरह से 1-5 proportion या फिर 5-1 के proportion में रहता है कि sulfamethoprim समझो कि 5 गुना है तो trimethoprim जो है एक गुना रहेगा और इस तरह से SMX और TMP का यह combination बंद है कि जिसके अंदर sulfamethoprim जो है वो 400 mg है और trimethoprim जो है वो 80 mg और उनके combination से जो medication तयार होती है उसको co-trimoxazole कहा जाता है और इसी का यह marketed formulation है यह septran tablet की जिसके manufacture हम यहाँ पे देखे तो GS के GlaxoSmith line यहाँ पे आप देख सकते हैं GS के जो है GS के pharmaceutical की जो Glaxo Pharma जो कहा जाता है GlaxoSmith line उसके जो है वो main manufacture यहाँ पे आप देख सकते हैं फिर यह medication RX मनलब कि prescription based medication है लाल लकिर भी आप यहाँ देख सकते हैं और Cedule H का यह drug है तो warning यह रहती है कि अगर आप उसको retail में बेचते हैं तो proper prescription के साथ ही उसको बेचना रहता है and light से उसको protect करना होता है साथो साथ जो है वो बच्चों से दूर रखनी होती है खास कर कि जैसे वो self medication वगेरा ना करें और physicians के direct concern के साथ उनके prescription के साथ ही proper यह medications जो है वो ली जाती है उसके basic use हमझे तो specially जो bacterial infection से उसको treat करता है यह septoran tablet तो एक तो lung infections के अंदर सबसे ज़्यादा यह medication जो है वो use किये जाते कि जब हमारे फेफ़डों के अंदर infection होता है जैसे कि जो infection होता है जो हमारी airways tube है कि जो bronchize वगेरा है bronchials वगेरा है उसमें समझे कि यहाप आप देखो कि उपर के diagram में दिखाएगा है कि normal और healthy bronchials and alveoli जो हो दिखाएगा है कि जो हमारे respirated system के अंदर lungs के अंदर जो हो present होती है तो यहाप जो lungs के जो bronchials वगेरा है alveoli है यह normal है जबकि यहाप पे समझे के bacteria के infection के कारण आगे जाके जो नीचे वाली condition produce होते है कि जिसको हम कहते है lung infection कि जिससे क्या होता कि वहाप पानी बढ़ जाता है fluid feel हो जाता है फिर वहाप के जो उसकी thickness होती है वो increase हो जाती है stiffness जैसा हो जाता है inflammation देखने को मिलती है और यह वाली condition के नीचे वाली diagram में जो दिखाएगा है कि वो poor area जो है वो completely infected होता है कि वहापे fluid जमा हो जाना पानी बरना साथ हो साथ उसकी जो वाल होती है वो काफी ठीक हो जाती है और person को breathing वगेरा करने में भी problem होते है तो इसको treat करता है यह septran का tablet कि यह जो bacteria कि जन्नों ने यह infection किया है उनकी growth को कम कर देके कि जिससे यह संक्रमन जो यह जो infection है वो देरे-देरे कम हो जाता है उसी तरह से जो urinary track के अंदर इसी तरह से जब infection फैलता है तो उसको भी ठीक करता है यह septran tablet फिर जो ear infection होता है उसमें भी यह prescribe की जाते है कि ear के अंदर infection हुआ है और वहाँ पे जो संक्रमन है वो कम नहीं हो रहा दूस वक्त bacterial infection को कम करने के लिए septran के tablet prescribe की जाते है intestines के अंदर इसी तरह से bacterial infection हो फिर travelers diarrhea की जो हम condition कहते है या फिर impetigo की लाल color के जो source है वो आपके face के आस पास जो वो develop होते है एक type का देख लो की infection हो जाता है face के उपर bacterial infection तो उसको ठीक करता है यह septran का tablet फिर infected cuts and wound मतलब की यहाँ पे आप देखो कि यह जो गाव लगा है और यह गाव समझे के infected हुआ है कि यह गाव जो है वहाँ पे infection हुआ है bacteria के करन तो अगर आप समझे के कोई antibiotic medications नहीं लेते तो यह गाव जल्दी से आगे जाके नहीं बरेगा तो गाव अच्छे से सूख जाए और वो प्रॉपर जो है वो normal condition में हो जाए यह जैसे यहाँ की skin है तो इस type के यह area की जैसे skin है ऐसे normal condition में जाने के लिए जो है वो septran के tablet patient को दी जाते कि कई बार आप powder वगेरा तो लगाते है dressings वगेरा करते है बड़ ओरली जो है वो septran के tablet भी patient को दिये जाते कि जो infected cuts होते है वांस होते है उनके healing के लिए भी दी जाते कि वहाँ पे bacterial infection जादा ना फैले और कई बार क्या होता है कि जब इस तरह के गाव लग जाते है और वहाँ पे bacterial infections होते है तो वो गाव जो है वो लंबे समय तक रहते है तो वो गाव आपके जल्दी से भर जाए वो गाव सूख जाए उसके लिए भी antibiotics के तोर पे septran tablet यूज किये जाते हैं फिर UTI में भी useful है फिर जो MRSA के जो condition कही जाते हैं एक टाइप के skin infection से कि जिसको कहा जाता है कि methicillin resistant staphylococcus aureus skin infection कहा जाता है तो MRSA टाइप के जो skin infection है उसमें भी ये medication useful साबित होता है त्राइविलर्स डाइरिया फिर जो lung infection की जो हमारे बात होई तो एक टाइप का respirator rag के infection में useful है cholera की इलाज में भी useful है pneumonia और specially जो HIV AIDS वाले जो patient है और उनको pneumonia होता है तो उस वक्त ये saptran के tablet उनको prescribe गिया जाते है and जो immunosuppression की जो दूसरे reasons होते है specially bacteria के कारण जो problem होते है तो वो सभी में ये medication जो useful साबित होती है उसकी mechanism समझे तो co trimoxasol किस तरह से काम करता है तो एक आप simple एक process समझे कि किसी भी bacteria के अंदर अपना DNA का synthesis करना जरूरी होता है तो ये DNA के synthesis करने के लिए उसको जरूरत पड़ती है folic acid की तो folic acid जो वो produce होता है and use होता है bacteria के द्वारा अपने DNA को बनाने के लिए and आगे जाके वो DNA बनाके अपना reproduction करता है DNA का फिर replication होता है कि एक में से फिर दुसना और DNA तयार होगा फिर उसमें से एक और DNA तयार होगा इस तरह से फिर DNA के replication चालू होती है तो bacteria को अपनी growth करने के लिए अपना reproduction करने के लिए DNA का replication करना जरूरी है साथो साथ DNA को बनाना भी जरूरी है तो उसलिए ये folic acid जो है वो involved होते है तो यहाँ पे आप देखो कि ये जो पूरा pathway देख रहे है तो वो pathways के अंदर जो sulfonemides जो है वो क्या करते है folic acid का जो synthesis है वो inhibit कर देते है तो sulfonemides के अंदर जो हमारी drug है co-trimoxazole तो वो क्या करता है ब्लॉक करता है और साथो साथ inhibit करता है folic acid के production को अगर आप समझो कि ये folic acid समझो के नहीं बन रहा कि tetrahydro folic acid ही समझो के नहीं बनेगा तो आगे जाके DNA नहीं बनेगा और DNA नहीं बनेगा तो bacteria का जो multiplication जो है वो क्या हो जाएगा prevent हो जाएगा कि जिससे bacteria जो है अपने growth नहीं कर पाएगा और growth ना होने के करण जो spread नहीं होगे वो कि उनकी जो spread होती है नहीं कि जो capacity है वो stop हो जाएगी और जिससे infection भी दिरे-दिरे जो है वो कम होता जाएगा तो इस तरह से यह co-trimoxazole medication काम करती है और यही medication को लेकर जो marketed formulation है saptrane जो बनाया गया है उसकी हम डूस की बात करें तो trimethoprin और sulfamethokzazole का जो combination जो हम आज discuss कर रहे है कि जिसके अंदर 80 mg जितना drug है trimethoprin और 400 mg जितना है sulfamethokzazole की यहाँ पे भी लिखाए कि trimethoprin 80 जितना है sulfamethokzazole 400 mg है तो यह tablet जो है वो 2 tablet लेते हैं दिन में 2 बार 2 दिन तक ही जब भी treatment समझे के start होती है तो इस तरह से 2 tablet patient लेते हैं कि हर 12 गंटे पे 2 tablet लिये जाते हैं कि यहाँ पे लिखा है कि dose 2 tablets every 12 hours तो इस तरह से समझो कि यहाँ पे जो blister दिया हुआ है तो यह वाली एक tablet और यह वाली एक tablet जो है वाप लेंगे और फिर नीचे वाली जो tablet है वो दूसरे टाइम पे लेंगे तो इस तरह से 2 tablets आप combination में लेते हैं हर 12 गंडे पे कि यह वाला combination लिया फिर at least 12 hours भी थे और उसके बाद दूसरे नीचे वाली दो tablets आप लेते हैं तो यह हो गया BD कि दिन में 2 बार आप ने लिया और वो भी 2 दिन तक इस तरह से आप जो है वो schedule फॉलो करेगे फिर यह 2 दिन तक का समझे के schedule follow हो जाता है किस तरह से total 4 tablet जो है वाप ले लेंगे total 4 tablet हो गई आपकी एक दिन की और दूसरी 4 tablet हो गई दूसरी दिन की इस तरह से यह 4 plus 4 total 8 tablet जो है वापने पहले 2 दिन में लिए total 12 hours के time interval पे अब आप next क्या करते हैं दूसरे जो 5 से 7 दिन की जो treatment होगी उस वक्त एक tablet जो हो लेंगे दिन में 2 बार कि फिर 1-1 इस तरह से हो जाएगा फिर दूसरे दिन यह tablet तिसरे दिन यह 4 दिन का और यह 5 दिन का तो इस तरह से रहेगा कि आप फिर उसके बाद की जो treatment चालोगे तो पहले दिन पे आप जो है वो दो टैबलेट लेंगे 12 hours के difference पे फिर दूसरे दो टैबलेट जो है वो 12 hours के difference पे तो वन टैबलेट जो है वो BD इस तरह से यूज के जादी है 5 से 7 दिन तक तो जब treatment साथ सुरू होती है तो उस वक पहले दो दिन तक दो टैबलेट लेते हैं हर 12 गंटे पे और उसके बाद एक टैबलेट लेते हैं हर 12 गंटे पे 5 से 7 दिन तक उसका spectrum हम समझे तो microbial जो spectrum है कि कितने अलग-अलग microbial species के सामने ये medication effective विकाज ये broad spectrum antibiotic के तो salmonella typhi के सामने भी ये useful साबित होता है seratia के सामने भी उसकी useful है klepsi alla में भी ये useful साबित होता है enterobacter है yersinia enterocolitica का जो infection होता है फिर pneumocystis zero vaci के infection में staphylococcus oria से streptococcus pyrogen से seagela है फिर e coli bacteria है influenza है gonococci and maningo coci तो जितने भी अलग-अलग bacteria है समझे कि आपके report बगरा करवाते हैं ये इन में से किसे भी bacteria का infection समझे कि आपको है तो ये सभी infection के लिए सबसे based रहेगा ये co-trimoxazole का tablet because उसका जो spectrum है वो broad spectrum है बहुत सारे ये number of bacteria के करण होने वाले infection को ये medication ठीक करता है अब जानना जरू ये side effects क्या होते तो एक तो nausea vomiting common है कि अगर आप ये medications लेते हैं तो कई बार आपको उल्टी हो जाती है जी गब राता है जी मचलते है और फिर vomiting हो जाती है कुछ लोगों को diarrhea हो जाते है कि अगर high dose जमझे कि उनको suit नहीं होता या फिर किसी ने high dose में ले ले लिए tablet की जो हमने dose recommended किया वो dose तो सही है पर आप उससे भी ज्यादा double या triple dose ले ले लेते हैं तो कई बार आपको diarrhea हो सकते हैं skin के ओपर ऐसे racist develop होना चालो हो जाएंगे फिर stomach आपका disturb रहेगा कि gastrointestinal ट्रेक में disturbance जैसे आप फिल करेंगे कि जैसे nausea vomiting होती है फिर diarrhea होता है तो obviously आपको ऐसा फिलोगा कि आपका stomach मनलब कि पेट खराब है ऐसी condition form हो सकती है फिर आपके white blood cell decrease हो सकते है और फिर low blood cell count मनलब कि जो blood cells जो वगेरा होते हैं हमारे की चाहे RBCs है या फिर WBCs का जो count है वो decrease हो सकता है कई बार लंबे समय तक यह medications लेने से person mental depression में जाते हैं कई बार कुछ unconscious भी हो जाते हैं and loss of appetite मनलब कि आपकी जो book है वो कम हो जाती है तो यह सब कुछ side effects develop होते हैं तो अगर यह कुछ side effects ज़्यादा serious हो जाती है तो तुरंत यह medication को लिना बंद कर देजिए और तुरंत आपके doctor या pharmacist को बता के दूसरे alternative antibiotics आप यूज कर सकते हैं अब जान लेते उसके warning and contraindications तो जो neonates होते हैं कि जो first six week के जो neonates होते हैं उनको यह medication आप कभी भी ना दें कि उनसे जो काफी harmful effects उनके उपर हो सकती हैं फिर allergy condition है कि आपको co trimoxazole की allergy है फिर sulfonemide class के जितने भी antibiotic है उनकी समझे कि आपको allergy हो जाती है तो कभी भी यह medication को यूज ना करें या फिर कोई भी component की चाहे आपको trimethoprim की allergy है या फिर sulfamethokzazole की allergy है तो allergic हो जो जो जोते हैं आप या फिर ऐसे body पे hypersensitive reactions देखने को मिलती है तो separate tablet को यूज नहीं करने चाहिए फिर हमने अभी side effect देख्या कि यह जो हमारे blood cells होते हैं उनको decrease करता है और already आपके blood cell और उसमें भी समझे कि blood के अंदर platelet count आपका low है तो यह medication को यूज ना करें कभी भी फिर आपके body के अंदर arbuses भी कम है या फिर उनका level जो है वो काफी abnormal है तो भी यह medication को यूज नहीं करनी चाहिए फिर phenyl kotoniria की जो condition वाले patient है वो भी उसको यूज ना करें फिर अगर किसी को liver या फिर kidney related problem की liver fell ह kidney diseases है या फिर liver related problem है तो भी उसको यूज ना करें अगर आप pregnant है तो pregnancy के दोरान भी यह medication को यूज नहीं करनी अगर आपको कोई hematological disorder है blood related कोई भी बिमारिया है तो यह medication को यूज ना करें और सब से special neonates के अंदर भी आप यूज ना करें कि जो first six week के जो neonates होते हैं तो यह थे उसके warning and contraindications chapter and tablet के तो जैसे यह पर सीखा ऐसे ही दूसरी दवायों के बारे में सीखे फार्मारोक्स के mobile application पे एक साल तक सरल बासा में affordable price में अलग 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 दवायों के basic use के बारे में उनके dose, side effect, warning and contraindications तो अभी डाउनलोड कर लिजे application फार्मारोक्स को कि जो android application है Google Play Store प पे links आपको description box के अंदर मिल जाएगी या फिर 9016312020 नमबर पे आप हमें whatsapp कर सकते कि जिससे links वगर हम आपको provide कर देंगे courses की तो जरूर से डाउनलोड करे application फार्मारोक्स कि जो android app है Google Play Store पे Apple iPhone app है App Store पे link आपको description box में मिल जाएगी good luck and all the best